आज बनाने जा रहे हैं मेथी मठरी। ये बहुत स्वादिष्ट बनती हैं, बिल्कुल बिस्किट की तरह, हलवाई के जैसी खस्ता मठरी बनाने वाले हैं। ये इतनी टेस्टी हैं और इतनी खस्ता एकदम बिस्किट की तरह टूटेंगी, खाने में इतनी स्वादिष्ट, और आप इनको महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो, ये कहीं से भी ख़राब नहीं होती। तो आज यही रेसिपी मैं आप सभी से शेयर कर रही हूँ, बिल्कुल खस्ता मेथी मठरी। तो इसको बनाना बहुत आसान है। तो चलिए फ्रेंड, हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। हम मेथी मठरी किस तरीके से बनाते हैं। तो मेथी मठरी बनाने के लिए सबसे पहले हमने आधा किलो मैदा लिया है। इसमें हम ऐड कर रहे हैं एक चम्मच अजवाइन। अजवाइन का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा आता है मठरियों में। अब इसमें हम मेथी मठरी बनाएंगे तो इसमें थोड़ा सा इसमें हम ऐड कर रहे हैं दो चम्मच रोस्ट करी हुई मेथी। इसमें हम ऐड कर रहे हैं एक चम्मच सूखा साबुत धनिया। इसको हमने आधा कूट लिया था और इसमें हम ऐड कर देंगे नमक। इसमें हम मोइन के लिए डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच तेल। आधा किलो मैदा लिया है तो इसमें दो बड़े चम्मच इसमें हम मोइन डाल देंगे। तो मोइन हमने इतना डालना है जो जब आप इसकी मुट्ठियाँ बनाओ तो काफ़ी अच्छे से इसकी मुट्ठियाँ बन जाएं। तो इसको पहले मसाले के साथ कर लिया था मिक्स। अब थोड़ा थोड़ा करके इसमें हम पानी ऐड करेंगे और एक सख्त सा डो तैयार कर लेंगे इसका। ज़्यादा टाइट भी नहीं है और ना ज़्यादा सॉफ्ट। थोड़ा सा पानी इस पे लगाएंगे और इसको अच्छे से मसल मसल के आटे को गूंद लेंगे। तो यहाँ आटा बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये देखिए गूंद के तैयार कर लिया। अब यहाँ पर मट्ठियाँ बनाने की तैयारी कर लेते हैं। इसको हमने इस तरीके से करना है, हाथों से एक बड़ा सा चॉपिंग बोर्ड लेना या आप रोटी बनाने वाला चकला ले लेना। तो इस तरीके से आपने दोनों हाथों से इसको करना है और एक छोटे छोटे जो पूड़ी जैसे लोइयां तोड़ते हैं उस तरीके से आपने छोटी छोटी लोइयां तोड़ लेनी है। तो लोइयां तोड़ने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो आप चक्कू से इस तरीके से कट करके छोटी छोटी लोइयां तोड़ के रख लेना है। इससे आसान बहुत होता है और फटाफट से आपकी मट्ठी बन के रेडी हो जाएंगी। तो आपने हथेली से इसको देखिए चॉपिंग बोर्ड पे या आप रोटी चकला बेल है उस पे दबा देना है और मट्ठियों को इस तरीके से तैयार कर लेना है। बहुत आसान तरीका है।
तो यहाँ पर आपने सभी मट्ठियों को इसी तरीके से बना के रख लेना है। तो यहाँ पर हमारी जो मट्ठियाँ हैं लगभग बन के हो चुकी हैं रेडी। तो अब है इनके फ्राई करने की बारी। तो मट्ठियाँ बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं फ्रेंड। तो इसी तरीके से आपने सभी मट्ठियों को पहले तैयार कर लेना है। अब चलते हैं इनको फ्राई करने की तरफ। तो फ्राई करने के लिए गैस को कर लिया है ऑन, इस पर रख देंगे हम कढ़ाई। अब इसमें ऐड कर रहे हैं हम तेल। फ्राई करनी है तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे। तेल हल्का सा गुनगुना या गर्म हो जाए तो आप इसमें जो है मठियाँ इसमें ऐड कर देना। ध्यान दीजिएगा, मठियों को हाई फ्लेम पे कभी भी कुक नहीं करते। उसकी फ्लेम जो है ना स्लो होनी चाहिए और तेल है वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। यही चीज़ आप अपनी भी खाने में ट्राई करोगे तो आपकी जो मठियाँ हैं वो बिल्कुल भी जो है ना मुलायम नहीं बनेंगी। तो इसमें कुरकुरी करने के लिए तेल को हल्का सा गर्म रखना है आपने। जब आपकी मठियाँ दो से तीन मिनट हो जाए नीचे से सिकते हुए तो आप इनकी साइड चेंज कर दीजिएगा। हल्की फ्लेम पर आपने ये मठियाँ सेक के तैयार कर लेनी है। तो मैंने इसमें काफ़ी सारी मट्ठियाँ इसमें ऐड कर दी थी। जब भी हलवाई कोई समोसे या मट्ठियाँ बनाता है तो वो ज़्यादा क्वांटिटी में कढ़ाई में डाल देता है और उनको पंद्रह से बीस मिनट के लिए पकाता रहता है। तो मट्ठियाँ या खस्ता समोसे हों या कुछ भी हो, वो एकदम कुरकुरे बनते हैं। तो यहाँ पर हमारी मट्ठियाँ हैं बिल्कुल सिक के रेडी हो चुकी हैं। इसी तरीके से आपने सभी मट्ठियों को बना के रख लेना है। महीनों स्टोर करके रख सकते हो। तो यहाँ पर हमारी मट्ठियाँ बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। अब इनको बाहर निकाल लेते हैं, सभी मट्ठियों को बना के रख लेंगे। तो देख लिए कलर बहुत अच्छा आया है। तो मट्ठियाँ हमने सभी को बना के रख लिया है फ्रेंड। एकदम बिस्किट की तरह हमारी जो मट्ठी हैं कुरकुरी कुरकुरी बन के रेडी हो चुकी हैं। तो ये हमारी जो मेथी वाली मट्ठियाँ हैं इनका टेस्ट बहुत डिफरेंट होता है। तो आप फ्रेंड जाके जल्दी से बनाइएगा और इनको डब्बे में रख के स्टोर करके मज़े से महीनों खाइएगा। तो कैसी लगी रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं ऐसी ही रेसिपी के साथ मिलती रहूँगी और एक लाइक कर दीजिएगा रेसिपी अच्छी लगी हो तो। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। जब तक बने रहिएगा Rupesh Ki Rasoi में।